नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ डाइटिशियन कामना तलरेजा और आज मैं आपके सामने पेश करने जा रही हूँ फाइव बिगेस्ट मिस्टेक्स जो PCOS वुमेन करती है, specially married overweight PCOS women, और जो उन्हें नहीं करनी चाहिए। पिछले कुछ दिनों में मैंने जितने भी PCOS पैकेजेस बुक किए हैं, चाहे वो देश के किसी भी भाग से हों, हरिद्वार से हों, उड़ीसा से हों, भोपाल से हों या कलकत्ता से, सभी औरतों में एक चीज़ जो है वो मैंने कॉमन देखी है, उनकी इरेगुलर मील टाइमिंग्स। हमें जनरली उठने के एक से डेढ़ घंटे के भीतर अपनी पहली मील ले लेनी चाहिए, अदरवाइज़ हमारी बॉडी कंजर्वेटिव मोड में चली जाती है। लेकिन वो सभी औरतें उठने के बाद कम से कम तीन घंटे का गैप लेकर फिर वो मील्स लेती है, माने उनका जो ब्रेकफास्ट है वो बहुत लेट होता है, जो पहली मील होता है। उसके बाद अगर हम बात करें इंग्रेडिएंट्स की, तो उनके जो मील्स हैं उसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं उसमें सब में प्रोटीन लैकिंग है। Most of the time they are taking सब्जी, रोटी, चावल। फाइबर का कहीं नाम नहीं है, अगर कभी लिया तो एक आध मील में फाइबर लेते हैं। तो थर्ड मिस्टेक है फाइबर कम है, यानी कि fibre in the form of salads कम है, fibre in the form of complex carbohydrate कम है, वो रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा ले रही हैं। और अगर मैं चौथी गलती की बात करूँ तो उनमें से ज़्यादातर जो औरतें हैं वो पैकेज्ड फूड्स को जल्दी क्विकली बन जाते हैं, इसलिए वो ज़्यादा प्रेफर कर रही हैं। जैसे कि ओट्स ले लिए, मतलब not steel cut oats but processed masala oats और ओट्स विद मिल्क, जिसे कहते हैं ओट मील। या फिर उनको लगता है कि ओट्स बहुत हेल्दी है, ऑफकोर्स ओट्स हेल्दी हैं comparative to other stuff because fibre rich है, लेकिन not processed. You should take steel cut oats जिनमें फाइबर कंटेंट भी अच्छा होता है और जो प्रोसेस्ड कम होते हैं, ना के बराबर कम प्रोसेस्ड होते हैं, और उसमें एडेड शुगर एंड फैट्स भी नहीं होता। तो उसके अलावा वो लोग क्या करते हैं कि कॉर्नफ्लेक्स ले लेते हैं, जल्दबाजी में बनता है, या सूजी की चीज़ें ज़्यादा ले लेते हैं। सूजी is again a kind of refined carbohydrate जो PCOS के लिए बिल्कुल भी सजेस्टेड नहीं। तो ये तो हो गई चार मिस्टेक्स। जो पांचवी बिगेस्ट मिस्टेक्स वो करती हैं वो है एक्सरसाइज न करना। You know PCOS को आप सिर्फ डाइट से ठीक नहीं कर सकते। PCOS वुमेन के जो कॉमन फीचर है वो है बेली फैट, और बेली फैट को कम करने के लिए आपको बेली की एक्सरसाइज ज़रूर करनी पड़ती है। वॉक तो उनमें से काफ़ी औरतें कर लेती हैं, लेकिन बेली फैट के लिए योगा और एक्सरसाइज पे ध्यान नहीं देती। साथ ही साथ अगर आप योगा और एक्सरसाइज करते हैं तो आपके बॉडी में एंडोर्फिन्स रिलीज होते हैं जो हैप्पी हार्मोन्स होते हैं, और स्ट्रेस हार्मोन सबसाइड होते हैं। और आ, क्योंकि PCOS वुमेन की टेंडेंसी होती है कि वो स्ट्रेस बहुत लेती हैं और इसलिए उनके हार्मोन इम्बैलेंस होते हैं, इसलिए योगा उनको दो तरीके से बेनिफिट देती है। तो ये पांच बिगेस्ट मिस्टेक्स हैं जो एक PCOS वुमेन करती है, जिसे करने से उन्हें बचना चाहिए।
तो आप देखें, क्या आपको भी PCOS है और क्या आप भी यही पाँच मिस्टेक्स कर रहे हैं? अगर हाँ तो अभी करेक्ट करें। Thank you.